और जिहाँ चंदैनी गोंदा होए वहाँ हालत ये रहा है कि अगल बगल वो जिहाँ कार्यक्रम होते ओकर अगल बगल कुछ धुर्रक मारे दिखाई देना बंद हो जाए। वो समय बैला गाड़ी, पैदल, साइकिल, मोटर अतेक नहीं रहीस आदमी मेरे ना मोटरसाइकिल नहीं रहीस, आज तो घरों घर है।
घरों घर है, हाँ।
वो समय पैदल आए, बैला गाड़ी में आए, भैंसा गाड़ी में आए, सब तो अत्यक भीड़ रहा है, अत्यक भीड़ रहा है हजारों के। और रात भर आदमी चमत्कृत बैठे रहा है भाई, ना कोई हो हुड़दंग होए ना गुंडागर्दी होए। पहली बार छत्तीसगढ़िया आदमी मन ये देखिन कि छत्तीसगढ़िया आदमी तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार, एक लाख कहूँ मेरे इकट्ठा हो सकते हैं। तो बिना कुछ कहे एक ठन भावना जागृत होए एकता के।
जी। नमस्कार, जय जोहार, जम्मो संगवारी मन ला मैं दिलीप कुमार, आप मन देखा तो हमार Mor Mitan चैनल के विशेष कार्यक्रम हमर सगा। संगवारी जैसे कि आप मन जाना तो लगातार हमन Mor Mitan चैनल के माध्यम से हमार छत्तीसगढ़ के नवा से नवा और जुन्ना जुन्ना जम्मो प्रकार के कलाकार मन ला लेके आवत रहिथन। तो ये सिलसिला हमर लगातार जारी है। और आज हमारे कार्यक्रम में हमार सगा बन के आए है हमार छत्तीसगढ़ के पहली लोक सांस्कृतिक संस्था चंदैनी गोंदा के सबले पहली उद्घोषण करैया उद्घोषक आदरणीय Suresh Deshmukh जी हमारे बीच में हवे। और आज उखर मन हमर गोठ बात करबो और जानबो कि हमर जो छत्तीसगढ़ के जो पहली लोक सांस्कृतिक संस्था रही से चंदैनी गोंदा, जेखर जनक यदि हम बात करन कर्ता धर्ता स्वर्गीय रामचंद्र देशमुख जी रहीन है। ओमन हा चंदैनी गोंदा ला जो हमार छत्तीसगढ़िया मन बर जो बनाए रहीन है लोक सांस्कृतिक संस्था, एक हर बारे में पूरा जानबो। हमार चंदैनी गोंदा के जो पहली जो है समय में जब कार्यक्रम चले तो कैसन टाइप के जो है कार्यक्रम होए, का कुछ उद्देश्य रही से चंदैनी गोंदा ला बनाए के पीछे, हमन ह जो है जानबो Suresh Deshmukh सर जी के माध्यम से। और मैं आप मन ला बता देना चाहता हूँ संगवारी हो, सर जो है चंदैनी गोंदा के बारे में जो है पुस्तक लिखे हुए है। ये केवल ना पुस्तक हरे बल्कि ये एक ऐतिहासिक धरोहर हरे, जेमे हमार छत्तीसगढ़ के लोक कला संस्कृति ला जो है बढ़िया तरीका से जो है में लिखे है। साथ ही साथ जो कलाकार मन के बारे में जो लिखे है, कलाकार मन ला जो है अमर कर दे है पुस्तक के माध्यम से। तो अब ज़्यादा गोट बात ना करते हुए सीधा मैं हाँ सर संग गोट बात करूँ, सबो कुछ ला हमन हा जानबो। सर सबले पहले आप मन के बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद आप लोग मोला अपन सगा बनाए बर।
जी सर, आ, सबले पहले तो आप मन हा एक बार अपन परिचय बताते हो कि आप मन के जन्म कहाँ हो रही से, कहाँ रहना होथे, शिक्षा कहाँ तक करे हो, ये ला पहले बताओ।
मोर जन्म तब के दुर्ग जिला जो आज बालोद जिला हो गए है, पिनका पार गांव में होए रहिस। पिनका पार कई ठन रहीन, मगर वो बड़े पिनका पार या थाना पिनका पार कहे जाए। ऐतिहासिक गांव है काफ़ी वो दुर्ग जिला के पहली के, अब बालोद जिला में है। और पांचवीं तक तो मैं गाँव में पढ़े, छठवीं से दुर्ग आ गए, शासकीय उच्चतर माध्यमिक शाला दुर्ग में पढ़े ग्यारहवीं तक।
जी।
ओकर बाद दुर्गा कॉलेज में एमए तक, फिर एमफिल करे बर उज्जैन गए, फिर वहाँ पीएचडी करे बर रायपुर वापस आए। तो ऐसे मोर जो शिक्षा है M A L L B, M Phil, P H D.
Ji sir, आप मन ह के भाई बहनी होवत रहे हो और बाल बच्चा भी आप मन के कतेक है?
हमन चार भाई और तीन बहिनी हैं।
हम्म।
ओमे एक जन भाई और एक जन बहिनी के डेथ हो गए है, बाकी हमन बाचे हैं अभी।
जी।
और लइका मन के जहाँ तक बात है तो मोर दो जन बेटी हैं दोनों, और एक जन बेटा है। बेटा सबले छोटे है, बेटी मन दोनों अपन अपन घर में हैं।
जी। आ, जन्म के बात करबो तो कौन से सन में आप मन के जन्म हुआ है?
1948, 13 नवंबर 1948 के मोर पैदाइश है।
जी। सर, अब हमन हा चर्चा करथन चंदैनी गोंदा के बारे में।
जी।
चूँकि आप मन हा चंदैनी गोंदा जो है लोक सांस्कृतिक संस्था से आप मन हा पहली से जुड़े हुए हो, पहली उद्घोषक हरो आप मन हा, करीब से जानता हो कैसे टाइप के जो है चंदैनी गोंदा के जो है निर्माण होइसे, का कुछ उद्देश्य रही से?
जी। जी। चंदैनी गोंदा केवल मनोरंजन के कार्यक्रम नहीं रही से। चंदैनी गोंदा के पीछू एक ठन उद्देश्य रही से और मिशन ल लेके कार्यक्रम तैयार करे गे रही। दरअसल जिकर मन के उम्र आज पैंसठ साल से ऊपर होही वो मन जानत होही कि एक समय जब हम मध्य प्रदेश के भाग रहेन तो छत्तीसगढ़ के जतका उपेक्षा होए, छत्तीसगढ़ी भाषा ला जतका अपमानजनक ढंग से देखे जाए, ये कहे जाए कि मजदूर वर्ग के भाषा माने जाए छत्तीसगढ़ी ला।
जी। जी।
छत्तीसगढ़ी बोले में कॉलेज और स्कूल में पढ़ैया लइका मन शर्माए, जेमन नौकरी चाकरी में चल दिन साहब बन गए तो छत्तीसगढ़ी बोले में अपन अपमान समझें, अपन प्रतिष्ठा के विपरीत समझें। और शोषण, शोषण कई किस्म के ना, शोषण के मतलब केवल आर्थिक शोषण से नहीं है।
जी।
आर्थिक शोषण के बात करो मैं तो पैंसठ से लेके लगातार कई साल तक छत्तीसगढ़ में अकाल पड़िस।
जी।
और ये पीढ़ी आश्चर्य होही कि छत्तीसगढ़ के गांव-गांव के सोना चांदी कांसा पीतल तांबा के बर्तन सब सेठ साहूकार मन के घर चल दिन और एल्यूमिनियम के कटोरा सबके हाथ में आ गए।
अच्छा।
अतेक ज्यादा भूखमरी हो गई रहीस। तो शोषण के चक्र आर्थिक तो रहीबे कर रहीस, राजनीतिक शोषण भी बड़ा जबरदस्त रहीस।
अच्छा।
छत्तीसगढ़िया मन में कोई एकता की भावना च नहीं रहीस। छत्तीसगढ़िया मन समझ में नहीं करे, केवल पांव परेल जाने बाहरी आदमी मन के, वही मन हमार मन के नेतागिरी करें।
अच्छा।
तो ओ मन कोई अपन आप ला इंदौर के मानत है, कोई जबलपुर के मानत है, कोई औ कहूँ चौक मानत है।
हम्म।
और तो छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री घलो बाहिर से, मध्य प्रदेश रहिस ओ जमाना में, तो ये स्थिति रहिस कि बाहिर से आदमी भेजे जाए मुख्यमंत्री बने बर, मध्य प्रदेश में कोई आदमी नहीं मिले मुख्यमंत्री बनैया।
जी। जी। जी, जी।
तो और सांस्कृतिक शोषण भी रहिस है। सांस्कृतिक शोषण, हमर गीत मन के, हमर संस्कृति के, हमर तीज त्योहार के कोई महत्व नहीं है, हे दृष्टि से पूरा देखे जाए।
अच्छा।
ये सबसे बड़ा व्यथित रहिन दाऊ जी।
हम्म, हम्म।
और छत्तीसगढ़ के स्वाभिमान ल जगाए बर, छत्तीसगढ़ के सांस्कृतिक वैभव ल छत्तीसगढ़िया मन ल पहचान कराए बर ओकर कि हमरो मेर कुछ है गर्व करे के लिए, ये बताए बर और छत्तीसगढ़ी भाषा के प्रतिष्ठा करे बर सब किस्म के शोषण के विरुद्ध आ, ये सोचिए कि छत्तीसगढ़िया मन के आंखी खोले बर एक कार्यक्रम ल बनाए गए रहिस।
हम्म। जी, जी।
अच्छा, उद्देश्य तो ये हो गए और प्रेरक तो कई ठन बात रही से, वो सबसे अधिक ज्यादा पिंचिंग बात जोन रही से दाऊ जी बर, वो रही से डॉक्टर खूबचंद बघेल के 22 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर के इंतकाल हो गए दिल्ली में।
हम्म। अच्छा।
और जे दिन इंतकाल होइस ओकर एक घंटा पहले उन दाऊ जी चिट्ठी लिखे रहीन है और वो पोस्ट करे बर दिन होही और ओकर आखिरी लाइन ओम लिखा है, मेरे सीने में दर्द हो रहा है, अब मैं बंद करता हूं, अभी यहीं रहूंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये आखिरी शब्द है।
अच्छा।
और वही मोन लिखे रहीन है कि आपके नाटकीय प्रतिभा की हमको बहुत जरूरत है, हमको हर हाल में छत्तीसगढ़ को जगाना है।
जगाना, जी।
तो ये चिट्ठी मिले के बाद बहुत अकन ले कारक मन संग सबसे बड़े कारक ये रही जोन दाऊ जी के दिमाग ल मथत रही से।
हम्म।
दाऊ रामचंद्र देशमुख डॉक्टर खूबचंद बघेल के दमाद है।
जी, अच्छा।
हाँ, तो वो हिसाब से अंतरंगता तो रहीबे कर रही से, रिश्तेदारी भी रही। और डॉक्टर खूबचंद बघेल है छत्तीसगढ़ राज्य बने एकर पहली स्वप्न दृष्टा माने जाते हैं उनला।
जी, बिल्कुल।
भाई छिटपुट बात हर कोई कह रहे रहीस, मगर राज्य आंदोलन ल एक आ, मतलब स्वरूप देना डॉक्टर बघेल के काम रही से, छत्तीसगढ़ भ्रातृ संघ और छत्तीसगढ़ी समाज के माध्यम से छत्तीसगढ़ तो उन ये गति दे रही ना आंदोलन बना के।
जी।
तो ये हिसाब से फिर 1971 में 7 नवंबर 1971 के चंदैनी गोंदा के पहली प्रदर्शन होइस।
जी।
अब स्थिति यह है कि आज के जो पीढ़ी है, चंदैनी गोंदा 7 नवंबर 1971 से लेके 80 तक अपन पूरा ओमे चलिस।
सबाब में रही से।
सबाब में रही से। अस्सी में होई से कि चाची के हमर मतलब राधा देवी जो डॉक्टर खूबचंद बघेल के बेटी रहीन और दाऊ जी के पत्नी उनकर डेथ हो गए दो अक्टूबर के।
हम्म हम्म। अच्छा।
ओकर बाद तो आ, कलाकार मन के उतका घर जैसे ओमन ला रखना खिलाना पिलाना रहे के व्यवस्था करना ये बड़ा कठिन हो गए। वो सब दो चार जन अपन सहायक मन संग काकी करें वो काम ला।
हम्म हम्म।
तो दाऊ जी ऐसे लगिस कि एक तो उद्देश्य पूरा हो गए है अब अब उम्र साथ नहीं देते थे।
हम्म।
तो इक्यासी में ओला खुमान साव जो डायरेक्ट ये म्यूजिक डायरेक्टर रही चंदैनी गोंदा के ओला चलाए की जिम्मेदारी दीन।
हम्म हम्म। अच्छा।
मगर एक साल के अंदर ऐसे हो इसकी सब जतेक वरिष्ठ कलाकार रहीन है एमन सब के सब दाऊ जी मेरे शिकायत करेल पहुंच गए कि नहीं वो बात नहीं रही गए दाऊ जी ये कार्यक्रम के जो स्वरूप संग हमन जुड़े रहें वो स्वरूपे खत्म हो गए तो अब हमन नहीं जान।
हम्म। अच्छा।
तो भैया लाल हेड़ाऊ शैलजा ठाकुर अनुराग ठाकुर गिरजा सिन्हा संतोष टांक कविता वासनिक ये जतेक अनुराग चौहान ये सब जतेक मुख्य कलाकार रहीन है एमन सब कोनो सब जाना बंद कर दिन।
अच्छा।
तो दाऊ जी 22 फरवरी उन्नीस सौ तिरासी के लोग विसर्जित कर दिन चंदैनी गोंदा अब मोला इसे लगिस एक बार के बात है मैं प्रेस में बैठे रहे एक वैभव प्रकाशन में सुधीर शर्मा के।
हम्म। जी।
तो वहाँ परितोष चक्रवर्ती सा एक्चुअली मिले बर गे रहे मैं अब भी अब भी डेथ हो सुकर। तो परितोष चक्रवर्ती वो जमाना में चंदैनी गोंदा ऊपर दूदू बेर धर्मयुग जैसे पत्रिका में लिख चुके रही से।
जी।
तो बात चलत चलत सुधीर शर्मा कहते भैया मोला वो जो पत्रिका छपे रही से चंदैनी गोंदा की स्मारिका उन्नीस सौ छिहत्तर में तो आप भेजे रहे हो ओला भिलाई में एक जन ला दे भर तो ओला देखे हो मैं है तो मोला इसे लगी से ला मैं प्रिंट कर दे का फिर अदालती चक्कर में मत पड़ जाऊं ऐसे कही के मैं नहीं करे हूँ लगे।
जी। जी।
तो फट से मोर स्ट्राइक हो इसकी मैं बहुत दिन ले सोचत रहे हूँ काबर कि ओल खोजो में मोरे मेर नहीं रही से तो ओला प्रिंट करवाऊँ ऐसे कही के।
हम्म हम्म।
तो मैं सबसे पहली गांव गया और दाऊ जी के जो एकमात्र पुत्री हैं ओकर से अथॉरिटी लेटर ले कि इसका स्वत्वाधिकार मैं अपने भाई Suresh Deshmukh को देती हूँ। और शुरू की योजना ओतकी रहिस, मगर धीरे धीरे करत फिर हरि ठाकुर जी के सुपुत्र हवे आशीष ठाकुर, वो कहते सर आप अतेक बड़ आदमी है दाऊ जी और आप केवल डेढ़ पेज उनकर बारे में लिख के ख़त्म कर दे तो ये तो अच्छा नहीं लगा थे मोला इसे कह के। तो फिर किताब लो दो भाग में बांटे। ये ये किताब है चार सौ अट्ठासी पेज के किताब है।
जी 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 ऐसे देखा वो संगवारी मन ऐसे।
हाँ, ये चार सौ अट्ठासी पेज के किताब है, दो भाग में बांटे। एक भाग में तो दाऊ जी के कृतित्व है और दूसरा भाग में दाऊ जी के व्यक्तित्व है।
हम्म हम्म। अच्छा।
और आश्चर्य हो ही कि चंदैनी गोंदा ऊपर ओ समय के छत्तीसगढ़ के कौन नामी साहित्यकार नहीं लिखे हुई और कैसे कैसे पत्रिका में नहीं छपे हो। साप्ताहिक हिंदुस्तान में छपे है, धर्मयुग में छपे है, रायपुर के चारों पेपर, चार पेपर उस समय रही से, नवभारत, देशबंधु, युग धर्म और महाकौशल, और चारों पेपर में धूम रही से छपे।
जी।
तो मोला इसे लगिस कि ये सब बात ल चंदैनी गोंदा का रहिस, कैसे रहिस, उकर कलाकार मन कैसे रहिन है, कौन कौन साहित्यकार मन लिखे हैं, ये सब चीज ल यदि दस्तावेजीकरण करनी होही तो मैं मरहूँ ओकर संगे समाप्त हो जाही, काबर कि मोर बाद एला कोनो बतैया नहीं है।
बताइए नहीं जी।
तेकर सेती मैं एक किताब ल लिखे हूँ।
जी।
और सही बात है, पैंसठ साल से कम उम्र जेकर होही उमन बचपन में देखे हो ही नौ दस साल में, तो समझे के लइक उतका उम्र नहीं रहा है वह।
जी।
अठारह साल में तो हम मानथन कि समझे डरते। तो फिर आ, मैं एला ओकरे सेती आज के पीढ़ी है नहीं जाने एला, तो आज के पीढ़ी भर विशेष कि आज के पीढ़ी घलो जाने कि आज जो हमार राज्य बन गए, आज जे हम सिर उठा जियत हन, आज लगभग शोषण छत्तीसगढ़ में वैसे नहीं है जैसे पहली होत रही।
पहले अच्छा।
अब यदि शोषण होते तो हमरे आदमी मन के द्वारा होते कहो।
जी।
अब बाहर वाले मन आके वैसे शोषण नहीं करत हैं जैसे पहली करत रही।
आ, सर ये बताते हो आप मन हा कि दाऊ रामचंद्र देशमुख जी के जो है जन्म कहाँ हो रहीस, कब के जन्म रहीस होही आप मन ला मालूम होही बता।
जी हाँ, मैं पैदा हो हूँ मोर गांव में, उहें उन्हों पैदा हो रही पिनका पार में।
अच्छा।
सोलह अ, अक्टूबर 1916।
जी। अब पहली जो है कार्यक्रम है कौन से गांव में जो हो रही चंदैनी गोंदा के और कैसे टाइप के जो है माहौल रही से ओला बताते हो। जो गांव से जब देखे बार आए पहले के जो है आदमी मन है तो कैसे टाइप के एक माहौल रहा है ओला बताओ आप मन।
अ, सबसे पहली कार्यक्रम 7 नवंबर 1971 के दाऊजी गांव में हो रही बघेरा में।
अच्छा।
दुर्ग से 3 किलोमीटर है बघेरा, अब तो निगम एरिया में आगे है, उस समय गांव रही सोचो। और जी हाँ चंदैनी गोंदा होए वहाँ हालत ये रहा है कि अगल बगल वो जी हाँ कार्यक्रम होते ओकर अगल बगल कुछ धुर्रा मारे दिखाई देना बंद हो जाए।
अच्छा।
वो समय बैला गाड़ी, पैदल, साइकिल, मोटर अतेक नहीं रही आदमी में ना मोटरसाइकिल नहीं रही, आज तो घरों घर है।
घरों घर है, हाँ।
वो समय पैदल आए, बैला गाड़ी में आए, भैंसा गाड़ी में आए, सब तो अत्यक भीड़ रहा है, अत्यक भीड़ रहा है हजारों के। और रात भर आदमी चमत्कृत बैठे रहा है भाई, ना कोई हो हुड़दंग होए ना गुंडागर्दी होए। पहली बार छत्तीसगढ़िया आदमी मन ये देखिन कि छत्तीसगढ़िया आदमी तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार, एक लाख कहूँ मेरे इकट्ठा हो सकते हैं। तो बिना कुछ कहे एक ठन भावना जागृत होए एकता के।
जी।
अ, त्रिभुवन पांडे जी अपन रिपोर्ताज में एक ठन वाक्य लिखे एकरे बारे में कि गए तो अलग अलग पचास हजार लोग थे,
अच्छा।
लौटते समय सब एक कैसे हो गए।
जी।
बहुत बहुत बड़े बात है सोचे के लिए कि पचास हजार आदमी अलग अलग जात हैं, मगर लौटत समय सब खामोश, सब चिंतन में, सब एक मान के। तो वहां ना छोटे के भेद रहा है ना बड़े के भेद रहा है, ना घर में दाऊ जी घर में काकरो संग भेद रहा है जात पात के, न कार्यक्रम रहा है ते में ऊंच नीच के कोई भेद रहा है, सब दरी में बैठो नीचे में, काकरो बर विशेष व्यवस्था, केवल एक जन बर विशेष व्यवस्था रहा है जे वो दिन के कार्यक्रम के मुख्य अतिथि होतीस तेकरे बर गद्दा और तकिया लगे रहा है, बाकी सब दरी में बैठो।
हम्म। हम्म। अच्छा। जी।
और लोग बाग बैठे हैं दरी में राह, मतलब पच पच छः छः घंटा दरी में बैठना वो जमाना में <laughs> बहुत बड़े बात है।
जी, जी। जी सर, जैसे शुरुआत करी तो कितने जन के जो है टीम रही सोई शुरुआत में, जैसे सात नवंबर के जो शुरू हो रही कहा था, टीम में कतेक जन रही सोई उस समय?
हाँ, हाँ। ओला फ्रेज में थोड़ी कहा साठ सत्तर जन के टीम रहा है।
अच्छा।
तो ओला दाऊ जी कहाँ है छत्तीसगढ़ के तिरसठ कलाकार के।
अच्छा।
<laughs> एक ठन फ्रेज बन गए रही, छत्तीसगढ़ के तिरसठ कलाकारों का प्रदर्शन है।
हम्म, हम्म।
छत्तीसगढ़ लो उल्टा लग लिखबो तो तिरसठ हो जाते, छत्तीस।
शुरुआत में कैसन कैसन प्रकार के गीत संगीत रहे एला बताते हो?
छत्तीसगढ़ भर के जतेक नामी कवि रहिन है तिकर मन के गीत मन ल संगीतबद्ध करवाए गे रहिस हे और खुमान साव ओकर संगीतकार रहिन है। और ओकर अलावा जतेक हमर लोकगीत हैं, शादी बिहाव गीत, जंवारा, गौरा, ये ये सब जतेक पारंपरिक गीत रहिस तहु मन ल, वो तो उकर तो धुन तो पूर्व निश्चित है, गांव में जैसे बजते वही धुन है और वही स्वर है, मगर वो जब स्वच्छंद नहीं होके तालबद्ध और लय में रहा है स्टेज ऊपर, तो छत्तीसगढ़िया आदमी मन ल कल्पना नहीं हो कि ई गौरा गीत है जे हमार गांव में होते ते अतेक बढ़िया लागत है स्टेज में।
हम्म। जी। हम्म हम्म। अच्छा।
जब गौरा के प्रदर्शन देवता चढ़ जाए भाई सामने ग्राउंड में लोग बाग, तो मंच में लाख होम धूप देवान तो शांत होए मन।
हम्म हम्म। जी। जी, जैसे कुछ गीत जैसे आ, बजे ता आ, लोग बाग मन आ, खड़े हो गए जो है झूमे कि नहीं?
नहीं, हाँ, मंत्र मुग्ध केवल वो झूमे जहां तक बात है गीत में नहीं।
अच्छा।
पहली कार्यक्रम में पवन दीवान है बिल्कुल नृत्य मुद्रा में एक ठन डायलॉग में खड़े हो गए, वाह दाऊ जी क्या बात है। वो समय गरीबी हटाओ वाले जमा नारा चलत रही से इंदिरा गांधी के, वो समाजवाद लाओ, तो एक ठन दृश्य रही सोलह हमन चंदैनी गोंदा कहान ढेरा पुराण, तो ढेरा ला आटत किसान है बैठे है, तो ओकर एक जन नौजवान शिव नाम के, वो शिव कुमारे वो रोल ला करे और दुखित के रोल ला किसान के दाऊजी करे।
हम्म हम्म। जी। अच्छा। हम्म हम्म।
तो दाऊजी ढेरा हाथ बैठे हैं, तो आथे शिव पूछते का ढेरा ला आटत आटत का गुनत रहिथस बाबा? तो कहते बहुत अकन ले बात ले ढेरा बताते रहे, वही गुनत रहिथो आटत आटत।
जी।
तो काय बात ल बताते? तो ऐसे कर देखे कर चार डंडी है ना, ये चार डंडी चार भाई हो गए रामादि, चार ठन वेद हो गए, चार ठन दिशा हो गए, कहते कसन ले बात बताते। अब देख मैं ढेरल चलात हूँ, तो ढेरा चलाते थे, अब चलात तो कबू देखे हो तुमन ह?
हम्म। हाँ देखें जी।
हाँ, तो आठ पूरा हो जाते तो उल्टा घूमेल धर लेते।
हाँ।
तो चलई तो दाऊ जी कहा देख गरीबी हटत है हटत है हटत है, आठ चढ़ के लौटल लौट गए रे।
जी।
समाजवाद आथे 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 लौट गए रे।
अच्छा।
तो वो जब उसको देखे देखे दीवान जी है तो खड़े होके बिल्कुल दोनों हाथ ल नृत्य मुद्रम, वाह दाऊ जी क्या बात है।
जी।
तो ऐसे आश्चर्य मोल ये होए, हम सवेरे देखन ग्राउंड ल जी हाँ होए तो, तो आ, चार उतका तो दरी घलो ककरो किराया में वाले मन में नहीं मिले ना।
नहीं मिला, अच्छा।
तो सामने में दो चार हजार बर लगे रहा है दरी, तो दरी के बाद जो जगह रहा है वो बिल्कुल समाजवादी जगह कि जोन अपन घर ले बोरा लाओ वो बिछाओ वैसे हो, सांझ ले पोगराना शुरू करते जगल आदमी।
अच्छा। जी जी।
तो बट सवेरे जब देखा ना, आम तौर पे पूरा ग्राउंड गीला नजर आए।
अच्छा।
एक जन पत्रकार है बिला, पहली बार मोला समझ में इसकी वो गिल्ला काबर नजर आए। एक जन पत्रकार है, नाम न ली नहीं ले, नव भारत में अभी शायद उप संपादक या संपादक है बिलासपुर एडिशन के। वो बता बताइस कि वो बखत उम्र ओकर कम रही से सत्रह अठारह साल के रही होही, बोले पेशाब बहुत जोर से लगत रही से, मगर उठ जब वो जगह फिर मिल ही नहीं ऐसे कह के बैठे बैठे पेशाब करें मगर हम उठे नहीं वहां लेके।
अच्छा।
तब मोल समझ में इसकी पूरा ग्राउंड गीला काबर नजर आए। आदमी ये सोचे हम उठ जबो ते जगह हम लोग दोबारा मिल नहीं सके, तो नहीं उठे आदमी।
नहीं मिल सके, बिल्कुल।
और आप कुछ वो पूछना चाहते हो तो पूछो।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। आ, सर जैसे हमन बात करन आ, आप जो है मंच संचालन करो कार्यक्रम के, तो वो दौर में कैसे टाइप के जो है शुरुआत करो आप मन ह कार्यक्रम जब चालू होए बार जैसे जाती तो कैसे टाइप के शुरुआत करे ओला थोड़ा झलक ला दिखाते हो सत्तर के दशक के ला। और आ, जो जनता जैसे हजारों के बीच में आप मन मंच संचालन करो तो दर्शक मन ला कैसे बांध के रखाओ, का कुछ रहा है ओला थोड़ा बताते वो दौर के।
तो सबसे पहली शब्द मोर मुंह से जो निकले वो रहा है, आमतौर पे नौ बजे कार्यक्रम शुरू हुए तो कृपया अपनी घड़ी मिलाइए, रात के नौ बज गए हैं, अब हमारा कार्यक्रम प्रारंभ होता है।
हम्म। जी।
ये पहली वाक्य रहा है।
कार्यक्रम के जैसे बात करें सर तो शुरुआत में कैसे टाइप के जो है यदि हम बात करें रात भर के जैसे कार्यक्रम रहा कौन कौन से प्रकार के उनमें जो है गीत संगीत तो ब- सुनाई दे बजे, ओकर अलावा वो का का नाट्य होए वो सब चीज़ बताते हो।
ये हाँ, शुरुआत होए होकर आज़ादी ये से सबसे पहली शुरू हुए भूमिका के बाद फिर सरस्वती वंदना होए। सोचो कला के देवी सरस्वती है और चंदैनी गोंदा के शीर्षक गीत रही सो गोंदा फूल गे चंदैनी गोंदा फूल गे चंदैनी गोंदा फूल गे।
जी।
उहू में रविशंकर शुक्ला की गीत रही से वो अतेक अर्थपूर्ण गीत रही से कि एक ठन फूल अलग अलग समर्पित किए जाते। देखो फूल गे चंदैनी गोंदा फूल गे चंदैनी गोंदा फूल गे, एकर रंग रूप हा जीव मा मिश्री साही घुर गे। ऐसन फूलिस गोंदा चंदैनी कुछू कहे नहीं जाए, बघेरा मा फूलिस भारत भर मा महमाए, आँखी के आघुच आगू मा देखो कैसे झूल गे। सुन संगवारी सबले आगू एक फूल टोरत हूँ, सरस्वती माई के मैं हा गोड़ मा चघात हूँ, जेकर दयाले मोर कंठ हा सुआ साही खुल गे। बाँचे फूल में तुमला देत हूँ बबा ददा औ भाई, नानुक बाबू नोनी दुलौरिन बहिनी औ मोर दाई, तुहर दरस ला पाके हमर सबके भाग हा खुल गे चंदैनी गोंदा फूल गे।
भूल गए। जी।
तो ये शीर्षक गीत रही। शीर्षक गीत के बाद फिर आ, कोई ना कोई साहित्यकार के सम्मान किए जाए।
अच्छा।
आश्चर्य के एक ठन परंपरा, ये बात चलिस तो बता दें, कुछ अद्भुत किस्म के परंपरा रही से जे हिंदुस्तान में कभी कोई कार्यक्रम में नहीं हुई।
जी।
पहली बात तो ये कि घड़ी मिला के कार्यक्रम शुरू होए, ऐसे नहीं का आदमी देखते हैं आज ही तब शुरू करबो आज, चाहे कतको रहा ग्राउंड में नौ बजे यदि कार्यक्रम के समय दे गए हैं तो नौ बजे कार्यक्रम शुरू हो जाती।
अच्छा।
दूसरा चीज, सबसे पहली पूरा हिंदुस्तान के प्रमुख भाषा के गीत प्रस्तुत किए जाए।
अच्छा।
मराठी में, बंगाली में, पंजाबी में, उड़िया में, भोजपुरी में, ऐसे। और ओकर उद्देश्य ये रहा है कि सब ला अपन मातृभाषा अच्छा लगता है।
जी।
तो जब बंगाली ला बंगला में गीत अच्छा लगता है, छत्तीसगढ़िया ला छत्तीसगढ़ी गीत काबर अच्छा नहीं लगी भाई, हम हमार मातृभाषा है वो।
जी।
तो वो ये ये उद्देश्य। तीसरा कि कोई राजनीतिक आदमी मंच ऊपर चढ़न नहीं दे।
अच्छा।
बड़े से बड़े प्रधानमंत्री हो जाते वो मंच में नहीं जाते, मंच में केवल साहित्यकार चढ़े और साहित्यकार के सम्मान हुए वहां।
जी जी। हम्म हम्म।
तो पहली कार्यक्रम में प्यारेलाल गुप्त बहुत बड़े साहित्यकार हैं, पुराना पीढ़ी छत्तीसगढ़ के, जियत रहीन भगत, उनकर सम्मान हुए रही से।
जी।
तो ऐसे अद्भुत अद्भुत परंपरा रही से वो कार्यक्रम के।
जी।
तो साहित्यकार के सम्मान होए, ओकर बाद फिर कार्यक्रम सोचो शुरू होते। आज़ादी के दृश्य से शुरू हुए।
हम्म।
पंद्रह अगस्त के हमला आज़ादी मिलिस तो बड़ा खुश रहेन कि आज़ादी मिल गए, अब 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 सब किस्म के सुख हमला मिले।
हम्म।
मगर मिलिस का मुक्ति नहीं मिलिस दुख से, शोषण से। तो आज़ादी के दृश्य एक ठन कैसे कैसे दृश्य रहा तेल बतात।
जी।
एक जन नेता टाइप आदमी टोपी पहने, जैकेट पहने, कुर्ता पजामा खादी के पहने, नृत्य चलत है। आगे सुराजी के दीन रे संगी, बांध ले पागा साज ले बंडी, कर्मा गीत गा के आजा झूम जा संगी मोर। गीत समाप्त होते तो वो नेता ह अपन चमचा मन संग आते मिठाई बांटे बर गांव के, आजो बटते स्वतंत्रता दिवस में, मगर वो वो समय अब गांव में बांटे लाते तो किसान ह अब लइका मन ल ऐसे रहिथे, सब ल धर के वहू खड़े रहिथे, महूल मिलही ऐसे कही।
हम्म। जी जी वो तो है। हम्म हम्म।
तो प्रतीक देखिए कैसे रहा चंदैनी गोंदा है, कतका भेद दे अंदर तक आदमी। कांसक कटोरा है, ओमे लड्डू भराए है, वो सब ल ऐसे देल धरतीस, फिर अपन चमचा मन ल दे देतीस और खुदो खा जतीस लड्डू।
जी।
सब लड्डू खत्म हो गए। और बार बार किसान है सब गांव के लइका मन संग और आदमी मन संग आतिस, हमूल मिली ऐसे के ऐसे करे बोला।
हम्म।
और आखिर में लड्डू खत्म हो गए तो कटोरा उलट के ऐसे थपथपाते ओला और खाली कटोरा ला किसान ला थमा देते।
किसान ला अच्छा।
अब बैकग्राउंड से मोर अनाउंसमेंट रहा है।
अच्छा।
खुद खाते रहे, अपने रिश्तेदारों को खिलाते रहे, हमने अपने पसीने का हक मांगा तो हमें खाली कटोरा दिखाते रहे। और बेध जाए आदमी अंदर तक। तो ऐसने ऐसने दृश्य रहा है सब। ओकर बाद फिर चलत जाए कि भाई किसान जो है ऐसे ही आज़ादी में जो जवान पीढ़ी हुई, एक पीढ़ी आई, जन्म हुआ उसका, तो सोहर चलत है, फिर नाचा गम्मत होत है, फिर वो थोड़ी बड़े होइस तो खेल कूद करे बर जात हैं, ऐसे करत करत फिर मृत्यु तक हो जाए।
जी। सर ये बताते हो आप मन हा जैसे दाऊ रामचंद्र देशमुख जी है जो है चंदैनी गोंदा की स्थापना करीन है तो ओखर मन में केवल चंदैनी गोंदा ही नाम रही से कि और कुछ अन्य जे रही से आ?
जी। नहीं नहीं, नाम चंदैनी गोंदा नाम उकर दरअसल एक, एक यहू प्रतीक एक ठन ये शब्द है जो लिए गए हैं चंदैनी गोंदा, प्यारेलाल गुप्त के एक ठन कविता है और वो, वो मुख्य पर्दम घलो लिखाए रहा है। गांव में फूल घलो गोठियाथे, जब सब किसान सो जाते हैं, अंग अंग मा सोनहा गहना लेके गोंदा आते हैं और संग चंदैनी गोंदा लेके घर घर अलख जगाते हैं, गांव मा फूल गलो गोठियाते हैं।
जी।
तो चंदैनी गोंदा शब्द के बड़ा अच्छा प्रयोग प्यारेलाल जी गुप्त अपन एक कविता में कर रही है। तो दाऊ जी ल ये लगे कि भाई गोंदा बड़े गोंदा वो चंदैनी गोंदा, बड़े गोंदा दिखे में बड़ा सुंदर रही थे और गांव मन में अब गुलाब के फूल तो खोचे नहीं, लड़की मन उहिल खोजते हैं अपन जूड़ा में, तो श्रृंगार के काम आते।
जी।
मगर माता देवाला में जो फूल चढ़ते वो चंदैनी गोंदा, कबर की चंदैनी गोंदा हर घर में प्रायः तुलसी चौरा के अगल बगल बारहों महीना खिले रही थे, तो वही चढ़ते।
जी।
तो ये पूजा के फूल है, ओकरे से कार्यक्रम के नाम पूजा के फूल रही से
जी।
वो पूजा के फूल माने। ऐसे हमार छत्तीसगढ़ में छोटे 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 कतको कलाकार बढ़े हैं, ये चंदैनी गोंदा रूपी कलाकार हैं। इकर इकर से सरस्वती के कला के देवी की पूजा होना चाहिए, मगर ये कोनो जाने नहीं है मतलब।
जी।
तो एक ठन चंदैनी गोंदा का माला है जोन अर्पित है माटी ला।
जी। आ, सर अब हमन ह चर्चा करबो आप मन ह जो है पुस्तक लिखे हो चंदैनी गोंदा के बारे में। आ, ये केवल पुस्तक नो है एक ऐतिहासिक धरोहर हरे जिला आप मन ह लिखे हो। ओमे चंदैनी गोंदा के जम्मो जो चाहे हम बात करें साहित्यकार कलाकार वादक पक्ष हो आ, संगीत निर्देशक सबो प्रकार के जो है कलाकार मनों में ओखर मन के बारे में लिखे हो। साथ ही साथ हमारे छत्तीसगढ़ लोक कला सांस्कृतिक के बारे में आप मन उल्लेख करे हो। पुस्तक लिखे के पीछे के उद्देश्य ला आप मन हम बताहो और जो आप मन ये ला लिखे हो चंदैनी गोंदा के जो पुस्तक ला काफ़ी कुछ आप मन ला परेशानी के सामना करे पड़ी होही काबर कि ये में जो है आ, वो समय हम बात करें सत्तर के दशक काफ़ी कुछ मटेरियल सब जल सब ला एकत्र करके ओखर बारे में लिखना आ, फोटो कलेक्शन करना कतेक चुनौतीपूर्ण रही से और का कुछ है उद्देश्य है ला बताओ।
जी। बहुत बहुत तकलीफ, तीन साल करीब लग गए मोला ये सब इकट्ठा। छः महीना तो केवल कलाकार मन कहाँ बिखर गए हैं, अब कहाँ कहाँ हैं, उनकर फोटो सबके इकट्ठा करत, उनकर पता इकट्ठा करत, फोन नंबर इकट्ठा करत, इहिम लगिस।
जी।
ओकर बाद गीत मन दिमाग में तो रहीन सब, कैसे इकट्ठा करना, तो जेकर में जोन की कविता वासनिक, अनुराग चौहान, शैलजा ठाकुर, इकर मन से मतलब सब जगह दौरा मारे हो मैं, कांकेर, राजनांदगांव, दुर्ग, रायपुर, बिलासपुर, सब जगह दौरा। अब मैं ये सोचे रहे हूँ घर में तो सब चीज है, तो मोल अलग से रखे की जरूरत नहीं है, मगर वो का बताना, घर से सब चीज है दूसरा जगह चल दिस, और जे आदमी लेगे रही सो हाथ नहीं धरन दिस में।
भगवान जाने का सोच के। तो अब लेख मन ला इकट्ठा करना रही से वो ये जानना रही कि कौन तारीख के छपे। अब ये बड़ा कठिन काम है, साप्ताहिक हिंदुस्तान में कौन तारीख के वो लेख छपे रही, दिमाग में थे।
जी।
धर्मयुग में दो बार लेख छपे है, कौन कौन तारीख के छपे रही। तो मोला ये अंदाज रही से कि परमार नारायण लाल जी परमार है, जब भी बघेरा जाए तो जतका मटेरियल वो समय तक इकट्ठा रहा है तेल दाऊ जी परमार जी दे दें, एला आप एक कॉपी आप रखोगे। और परमार जी है ओला एक ठन लिफाफा में भर भर के रखें, ऊपर में चंदैनी गोंदा लिखाए रहा है। तो वो अब परमार जी तो रहीन नहीं, तो ओकर बहुल रेखा परमार ल मैं कहा कि ऐसा एक लिफाफा है जिसके ऊपर पीले रंग का, जिस पे चंदैनी गोंदा लिखा हुआ है, उसको खोजो। तो वो महीना डेढ़ महीना वो लगिस खोजत, मगर खोज डरिस। तो ये सोचो कि लगभग 60% मटेरियल जो उन प्रकाशित सामग्री रही से वो तो वो लिफाफा मिल गए मोला। 40% बर मोला और चक्कर मारेल परिस, काकरो में यहाँ से वहाँ से वहाँ से। वैसे गीत मन बर करे, फोटो मन बर करे, काफ़ी मेहनत लगिस। और सबसे और सोचिए कैसे कैसे होए, एक ठन किस्सा बतात हूँ। डॉक्टर बघेल के मैं फाइल में पढ़े हूँ, मैं रहे हूँ डॉक्टर बघेल के आखिरी चिट्ठी।
हम्म।
अब आए कहाँ लो चिट्ठी?
अच्छा।
तो मोल मालूम रहीस कि दाऊ जी है जब भी रायपुर जाएं तो हरि ठाकुर यहाँ जरूर जाएं, ठाकुर प्यारेलाल सिंह के बेटा।
जी।
और उनला मतलब ओकर से कंसल्टेशन घलो करें, उनला सामग्री दें घलो, तो जरूर ये चिट्ठी के कॉपी दाऊ जी है ठाकुर साहब ला दीन हुई। तो मैं सुधीर शर्मा ल पूछा कि ठाकुर साहब के प्रेस तो मेर नहीं है, आशीष प्रिंटिंग प्रेस रहीस ते, तो कि सो बंद हो गए भैया, वो बिक गए, उनका लड़का सुंदर नगर में रही थे। तो मैं खोजत खोजत फिर वहाँ गया और उनला बताया ऐसे ऐसे बात है। तो आशीष ठाकुर मोल की थे कि सर महू हाँ ये चिट्ठी के ल देखे हूँ मैं, बाबूजी की फाइल में देखे हूँ, मैं खोज के आप ल फोन करूँ। तो वो फाइल मन से ठाकुर साहब के फाइल से टाइप्ड कॉपी रही से, वो वक्त 5 कॉपी टाइप होए, फोटो कॉपी के जमाना नहीं रही, 5 कॉपी पतला कागज में टाइप होए, तो मैं लिखा है बराबर 5 प्रति, इसे के एक प्रति
नहीं रही हाँ। हम्म।
उनकर में मिलिस, तब वो, वो एक किताब में वो लेटर छपे है।
जी।
और ऐसे काकरो काकरो में बहुत अकन ले सामग्री मन मिलिन, खूब मेहनत लगिस वो मटेरियल इकट्ठा करे में, जान के बाजी लगाए जैसे रही से एकदम।
जी जी।
ये डुमन यहाँ जानत है कि जब <laughs> फोन करती मैं आज फलाना हूँ, आज यहाँ हूँ, आज वहाँ हूँ, यही चलत रहा है।
जी। जी। अ, सर जैसे आप मन पुस्तक ला लिखे हो तो कहीं कुछ ऐसे जो है आप मन आप पुस्तक में कोई सवाल खड़े करने वाला ऐसे कोई आप मन ला मिली नहीं जी कि लगी से कि एदे में कुछ कमी है, ऐसे कुछ बोलिए भी मिली ना आप मन ला?
अभी तक एक दो जन जरूर हैं, मगर एक जैसे एक जन कमेंट कर रही, मोला कहे नहीं रही, कोई पोस्ट ऊपर काकरो कमेंट कर रही कि किताब में दोहराव, कोई डॉक्टर है यहाँ के रायपुर के, कि दोहराव बहुत है।
हम्म। अच्छा।
तो मैं जानत रहा कि ये आदमी है काकर से संबंधित है, तो वो बहुत बड़े साहित्यकार है।
जी। हम्म, हम्म।
तो मैं <laughs> लगे हूँ कि आप लोग इसे लगते का कि दोहराव है? तो बोला अरे वो सा-, वो खुद तो साहित्यकार है ही नहीं है, वो क्या जानेगा और समझेगा। आप कहाँ कहाँ लोगों की बात में <laughs> ध्यान देते हैं कि अब सवाल ये है कि जैसे एमे कम सत्रह जन के आर्टिकल है
हम्म।
स्मारिका में, तो कार्यक्रम ला तो सत्रह जन जो देखे हैं उमन लिखत है तो कार्यक्रम से अलग तो कुछ नहीं लिखत सके।
जी।
भाई गीत ला कोट करही तो वही गीत ला कोट करही, दृश्य कोट करही तो वही दृश्य कोट करही, मगर यदि कोई लिखे है तो वो काटे तो नहीं जा सके।
जी। अ, सर अभी जैसे आपने पुस्तक ला लिखे हो तो अभी, अ, जैसे हमन बात करें तो छत्तीसगढ़ के जैसे कंपटीशन एग्जाम में भी सवाल पूछे जाते कि ये चंदैनी गोंदा के, अ, पुस्तक ला कौन लिखे है, कौन संपादक है, ऐसे करके कैसे लगते सर जब पुस्तक में जब आप मन के ये प्रश्न घलोक पूछे जाते, मतलब, अ, एग्जाम में पूछे जाते ये सब प्रश्न, और कहीं ना कहीं आज के युवा पीढ़ी के लिए ये बहुत उपयोगी है ये पुस्तक। हाँ।
हाँ, हाँ, उपयोगी तो बहुत है, काबर कि आज के पीढ़ी है ये बात ला जानत नहीं रही से।
जी। जी।
वो मतलब जो संगीतमय कार्यक्रम थोड़ी देखें आर्केस्ट्रा टाइप चंदैनी गोंदा के नाम से आज भी चलत है दो दो तीन तीन ठन कार्यक्रम, उहिल जानत हैं।
जी।
मूल चंदैनी गोंदा कार ही सेकर आभास उमन ला नहीं है, तो उनकर मर बर तो बहुत उपयोगी है।
जी। जी।
जानना चाहिए अपन इतिहास ल, हम आज यहाँ तक पहुंचे हैं तेकर मूल उत्स कहाँ है। आश्चर्य की बात है, देखो उत्तराखंड बनिस, झारखंड बनिस, दोनों जगह हिंसक आंदोलन होए है और सालों होए है।
हम्म। जी। हम्म।
छत्तीसगढ़ में कभू एक ठन बस ल जलाए गए है, एक ठन कार ल, एक ठन स्कूटर ल जलाए गए है, ऐसे लगे है का? सुने हो कभू?
जी नहीं।
सांस्कृतिक आंदोलन के परिणाम है।
जी।
आज कोनो श्रेय ले लें कतको, अब मैं नाम नाम से बताऊं तो कई झन ला आपत्ति हो जाई कैसे कैसे रही से, जतका झन लगे रहीन सबके प्रेरणा ही है रहीस।
जी। अ, सर जैसे आप मन हाँ उद्घोषक के भूमिका में रहे उस चंदैनी गोंदा में, आ, साथ ही साथ अउ का आप मन हाँ करा वोला बताते हो सर?
पूरा मंच के व्यवस्था, दाऊ जी तो वो किसान के वेशभूषा पहन लेना, तहाँ उन लोग कोई मतलब नहीं रहा है फिर वो सब वही उनकर सारा सेंट्रलाइजेशन दिमाग के वो वो भूमिका किसान के भूमिका ऊपर रहा। तो रात भर मंच ल संभालना और बिना इंटरप्शन के कार्यक्रम ल चलत देना सात घंटा आठ घंटा के, ये मुख्य रूप से मोरे जवाबदारी रहा है।
जी।
कि मैं स्टेज के एक साइड में मैं रहा हूँ, दूसरा साइड में म्यूजिक ग्रुप रहा है, एक धार पीए सिस्टम वो हम रहा और ओकर अपोजिट साइड में, तो वो मतलब बताना शुरू शुरू तो आठ दस कार्यक्रम तक हेडफोन लगाए पड़े बताए भर कि चालीस चालीस टन गाना कतेक याद हो जातीस।
हम्म। अच्छा। अच्छा। जी।
वो तो कई कार्यक्रम के बाद सब ल रटा गए ना।
हम्म हम्म।
<laughs> मगर कभू कभू हाँ अब वो ए डहार ले अब खुमान भाई फोन करत हम हेडफोन में कि एकर बाद फलाना गाना है खुमान भाई, तो वो, वो गाना की तैयारी पीछे ग्रीन रूम में जाके जे जे कर ल मंच में निकलना है ते मतलब तैयार होए बर करना, कार्यक्रम के अ, क्रम बना के बोले ग्रीन रूम में दोनों जेंट्स और लेडीज ग्रीन रूम में टांगना, पर्दा के पीछू बैक स्टेज में टांगना, म्यूजिक साइड में देना, एक ठन खुद रखना, ये सारा इंतजाम स्टेज प्रॉपर बने। हालांकि स्टेज बनाए बर चार पांच आदमी तो चलें संग में, मगर परफेक्ट है कि नहीं है तेला देखना रहा है।
जी। अ, सर आप मन हाँ कौन से सर्विस में रहे का बूता करत रहे वेला बताते।
मैं कार्यक्रम जब शुरू हुई ना धमतरी आ गए रहे हूँ और लेक्चरर रहे हूँ, वो वक्त लेक्चरर कहाँ है, अब तो असिस्टेंट प्रोफेसर कहते हैं जो शुरू में आ जाते हैं कॉलेज में।
हम्म हम्म। हम्म।
यहाँ एक ठन कॉलेज रही पहले प्राइवेट कॉलेज रही नूतन कॉलेज, वहाँ मैं लेक्चरर रहा हूँ पॉलिटिकल साइंस के, बाद में कॉलेज गवर्नमेंट के हो गए।
जी जी। जी। मान सम्मान के यदि हमन बात करें, पुरस्कार के बात करें तो चंदैनी गोंदा के कलाकार हो और चंदैनी गोंदा के माध्यम से जैसे जो भी साहित्यकार, गीतकार, कलाकार मन ला सरकार मन हा मान सम्मान दे है, आप मन ला लगथे?
और ये मन जानबे नहीं करत है तो का नहीं।
जी।
आज जतेक हमें राजनीति में ते मतलब बहुत ज्यादा ज्ञान ओकर बारे में ही नहीं है ना। ओ
का कुछ होना चाहिए अभी के समय में आप मन?
जहां तक मुख्य रूप से चंदैनी गोंदा की बात है तो चंदैनी गोंदा के मंच में कभू राजनीतिक आदमी मतलब प्रश्रय नहीं दिए दी गीस तो कर कलाकार मन ल काबर प्रश्रय नहीं हो।
जी।
जी जी। आ, सर अब जाए के बेरा होवत हे, अभी के युवा पीढ़ी मन ला का कुछ आप मन हा कहना चाहो? आ, जे मन हा चंदैनी गोंदा ला जैसे करीब से देखे ओमन हा तो जानत होई बुजुर्ग मन हा, लेकिन अभी के जो है चंदैनी गोंदा ला आ, जो युवा पीढ़ी है ओमन देखत होई अभी के ला, लेकिन वो समय के नहीं जाने, का कुछ आप मन संदेश देना चाहो युवा पीढ़ी ला?
हाँ। मैं यही कहना चाहूँ कि यदि कोई मंची प्रस्तुति छत्तीसगढ़ी में होत है या छत्तीसगढ़ के नाम से होत है तो ऐसे प्रस्तुति होना चाहिए जेकर से हमर गौरव बोध हमर में जागे, छत्तीसगढ़िया मन में गौरव बोध जागे कि हमर अतेक उच्च कोटि की चीज हमरो में रहे जेकर ऊपर हम नाक ऊंचा कर सकत हन, हम अपमानित महसूस न करे छत्तीसगढ़।
जी। आ, बहुत बहुत धन्यवाद सर, आप मन हा जो है आ, कीमती समय दे के कीमती समय निकाल के हमर संग गोठ बात करे हो, Mor Mitan चैनल ला समय दे खाली आपन के बहुत बहुत धन्यवाद है।
धन्यवाद आपो ला कि आप मोल मौका देव बोले बर अपन चैनल में।
जी। तो संगवारी हो, ये दिन हमारे बीच में चंदैनी गोंदा के आ, प्रथम उद्घोषक आदरणीय Suresh Deshmukh जी और साथ ही साथ चंदैनी गोंदा के जो है पुस्तक लिखे उनकर संपादक हरे मन हा। तो इखर मन से हमन हा गोठ बात करे हन और जाने हन चंदैनी गोंदा के बारे में और बहुत कुछ ऐसे जो है सर मन के माध्यम से जाने बर मिली से हमन ला जिला हमन हा नहीं जानत रहे। तो मैं आशा करत हूँ संगवारी हमर मन के इंटरव्यू हमर मन के गोठ बात आप मन ला पसंद आइस होही। पसंद आइस होही तो ये वीडियो ला अधिक से अधिक लाइक करहु, शेयर करहु और कमेंट करहु। आ, मया दुलार देवत रहू संगवारी हो। आगू घलोक हमर छत्तीसगढ़ के नवा से नवा जुन्ना जुन्ना जम्मो प्रकार के कलाकार मन ला लेके आवत रहिबो संगवारी हो। मिलथन फिर नवा इंटरव्यू में।